स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ lakhpati बनने वाली हैं, ऐसा तो आपको पता ही होगा, पिछली कुछ वीडियोस में मैंने आपको बताया हुआ था। तो lakhpati दीदी योजना की शुरुआत हो चुकी है, रफ्तार पकड़ ली है और सभी जगह पर lakhpati दीदी को training भी दी जा रही है। यहाँ पर ट्रेनिंग्स भी शुरू हो चुकी हैं और जानकारियाँ भी बहुत सारी आ चुकी हैं आप सभी के लिए। अगर आप भी बनना चाहती हैं lakhpati दीदी तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को शेयर करें। आप स्क्रीन पर अपने फ़ोटोज़ कुछ कुछ देख भी सकते हैं, सारी के सारी यहाँ पर lakhpati दीदी योजना के तहत ही हैं। बाकी आप देखिए वीडियो को अच्छा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। महिलाओं को lakhpati बनाने की योजना ने पकड़ी रफ्तार। प्रयागराज महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए प्रदेश सरकार की महिला lakhpati योजना रफ्तार पकड़ ली है। आपको यहाँ पर हम दिखा देना चाहेंगे, ये देख लीजिए, एक मिनट, यहाँ पर दिखाते हैं, ये ग्यारह तारीख की ये अपडेट आई है, यानी कि कल अपडेट आई थी और आज बारह तारीख को आप ये वीडियो देख रहे हैं। महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए प्रदेश सरकार की महिला lakhpati योजना रफ्तार पकड़ने लगी है। जिले की स्वयं सहायता समूह में शामिल महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए यह पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। lakhpati योजना महिला योजना के लिए स्वयं सहायता समूह की ब्लॉक मिशन प्रबंधकों को अलग अलग विभागों ने संबंधित जानकारी देना शुरू कर दिया है। विकास भवन में इसके लिए महिलाओं को प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है, जिसकी जिम्मेदारियाँ रूरल इंडिया फाउंडेशन को दी गई है। प्रशिक्षण दे रहे रूरल इंडिया फाउंडेशन के रिसोर्स पर्सन संदीप सक्सेना का कहना है कि प्रशिक्षण के इस चरण में जिले स्तर के सभी विभागों को एक स्थान पर बुलाकर चयनित महिलाओं को इनकी इस योजना की विषय में बताया गया है। तो रूरल फाउंडेशन के तहत प्रत्येक विकास भवनों में, जो आपके यहाँ पर जिले स्तर पर विकास भवन होता है, वहाँ पर दीदियों को training दी जाएगी, प्रशिक्षण दिया जाएगा, ठीक है। बाकी ये अपडेट जो मैंने बताई है आपको प्रयागराज की बताई हुई है और प्रत्येक ज़िलों में जल्द से जल्द ये योजना लागू कर दी जाएगी। बस ज़्यादा से ज़्यादा आपको जनवरी से अप्रैल के बीच में ये योजना सभी ज़िलों में लागू कर दी जाएगी, क्योंकि जो प्रयागराज है वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यहाँ से भी एक घंटे की दूरी पर ही है। और उसके बाद प्रयागराज में जब आ गया है तो अब सभी ज़िलों में इस योजना को लागू कर दिया जाएगा, lakhpati दीदी योजना, जिससे समूह की महिलाओं को बनाया जाएगा lakhpati. अब देखते हैं सरकार कैसे महिलाओं को lakhpati बनाती है। अब महिलाएँ lakhpati बन पाती हैं या फिर क्या बनती हैं, वो तो आगे चलकर ही पता चलेगा इस योजना को लागू होने के बाद। बाकी जैसे अपडेट हमें मिलती है आप लोगों तक सूचना पहुंचा देंगे। बाकी आप हमें कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि क्या lakhpati दीदी समूह की महिलाओं को बना दिया जाएगा, क्या ये योजना सरकार जो लागू करने वाली है lakhpati दीदी कि ये ये योजना सफल हो पाएगी? आपको क्या लगता है? हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को शेयर भी कर दें। मिलते हैं।